हेलो दोस्तो स्वागत आप सभी का मेरे चैनल ट्रेन ट्रेन में ब्लैक डाइमंड राची गया और देवगर इंटर सिटी समीत 20 ट्रेनों को इंडन रेलवे ने रत कर दिया गया है विहार और पश्ची बंगाल के रेल यातरियों को जटका लगा है रेलवे ने एक दरजन ट्रेनों को रत कर दिया है इन ट्रेनों में राची धनबाद इंटर सिटी, राची देवगर इंटर सिटी, धनबाद गया इंटर सिटी और धनबाद गया हावडा ब्लैक डाइमंड एस्परेक्स शामिल है फूर्व रेल्वे और धन्वाद रेल्मंडल के इन ट्रेनों को रतकनी की सूचना ट्विटर पर जारीक कर दी है धन्वाद हावडा ब्लेक डाइमंड एस्प्रेक्स 23 मई से धन्वाद से और 24 मई से हावडा से अगले आदेश तक बंद हो जाएगी धन्वाद राची इन्टर सिटी 24 मई से दोनों तरफ से नहीं चलेगी रेल्वे ने इसका कारण परियाब तरियातरी ना मिलना बताया है धन्वाद और कुलकता के बीच में भी सफर मुश्किल होने वाला है रेल्वोट के नमती मिलने के बाद गुरुवार को धन्वाद रेल्मंडल ने इन ट्रेनों को बंद करने की सूचना जारी कर दी है इसे पहले धन्वाद ने हावडा जाने वाली कोल्ट फील एक्सप्रेक्स और राची हावडा शताबदी एक्सप्रेक्स भी रद कर दी थी अब कुलकता और राची जाने वाली दो और महत्पूर ट्रेनों को रद करने का निर्णा लिया है रेल वेकुट से बताया गया है कि दोनों ही ट्रेनों में यात्रियों की संख्या बहुत ही कम है जिसके लिए हमें इन ट्रेनों को रद करना पड़ रहा है तो दोस्तो इसमें जो है आसन सोल हावणा अगनी वीड़ा एस्प्रेस पर भी ब्रेक लग गया है पूर वेलवन अगनी वीड़ा एक्सप्रेस को 21 मई से रद कर दिया गया है यह ट्रेन धनबाद के यात्रियों के लिए एक महत्पून ट्रेन थी आसन सोल अगनी वीड़ा को भी 21 मई से रद कर दिया गया है जारकंड और बिहार के यात्रियों की भी मुसीवत बढ़ गई है पूरे एल्वे ने दस ट्रेनों को रद करने के साथ ही पूरे मदरे एल्वे ने भी दस ट्रेनों को रद कर दिया गया है जिसमें धनवाद किया रांची देवगर धनवाद जारकन की ट्रेन वह शामिल है तो दोस्तों आज की वीडियों में नहीं है आपको पसंद आए तो आपको प्सक्राइब करें और मिलते हैं कि वीडियों में ऐसे नई वीडियों के साथ में आप सभी का बहुत बहुत